आपका स्वागत है मैं हूं सीमा पांडे आज मैं एक नई स्पेसल रेसिपी शेयर करने वाली हूं आज हम घेवर बनाएंगे यह बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आते हैं और देखने में भी काफी अच्छे लगते हैं आप इनको पहले बना करके रख सकते हैं उसके बाद आप जब भी आपके गेस्ट आएं महमाना है तो आप सब कर सकते हैं और घेवर बनाने क एक चमबच नीवू का रख से हैं सबसे पहले हम घेवर बनाने के लिए ग्यावर का घोल बनाएंगे पेस्ट बनाएंगे उसके लिए मैं सबसे पहले घी लेती हूं एक बड़ा से वावल में घी लेंगया और इसमां एह बरफ है जाएज कीम और इसको अच्छे से हम इस देखिए एकदम से बटर की तरह से हो गया है अब मैं इन आइस्क्रीबों को निकाल देती हूँ अब मैं इसमें दीर दीर करके मैदा को मिलाओंगे और इसका पेस्ट तयार करेंगे मैदा को हम दीर दीर ही मिलाएंगे हम इस तरह के से सारी मैदा को मिला लेंगे और हमने ये ठंडा पानी लिया है फिरिज का पानी लिया है और ठंडे पानी को दीर दीर डीर डाल करके इस तरीके से भोलेंगे इसमें दम स्वगरा नहीं पढ़ने चाहिए हमें दीर दीर पानी डालना है मैं ये बेशल भी मिला लेती हूं और इसको भी अच्छा से अब मैं इस दूद को भी मिला लेती हूं दूद भी अमको ठंडा ही लेना है फिरिज का एक दम से ठंडा दूद है थोड़ा सा और पानी मिलाएंगे इसमें कहींने ही दूद है हमारा देखी एक दम से समूथ पेस्ट बन करके तयार है गेवर के लिए हमको जो गोल लेना है बैटर लेना है पतला ही ले इस तरीचे सर्थ जद्सेऻ क्रस्प करके देखिए वाल की नहीं वनेगी देखिए इस तरीके से हमारा तुल तयार हो गया है अब मैं इसमें नीव का रस मिला देती है और अच्छे से मिक्स कर दीओ गेवर इस तरीके की दिंग से बनाऊंगी आप चाहो तो बजार में मर्ट मिलता है किसी भी परतन वाले की दुकान पर कही पर भी आसानी से मिल जाता है आप उससे भी बना सकते है आज मैं इस रिंग से बनाऊगी और मैंने कड़ाई में तेल लिया है और तेल को गरम मुझे रख दिया है हमको तेल तेज गरम चाहिए और मैं इस रिंग को भी रख देती हूं इसमें बीच में आप चाहूं तो पेश्ट को इस तरीके से बोतल में भड़ सकते हैं जिससे दालूंगी और थोड़ा सा ध्यान लगना है क्योंकि इसमें तेल उपयाग के जॉरके पी तो फैलता है तो दोड़ा के चली टाले उपर से ड़ने मै फेस्टाट करती हो और थोड़ा-थोड़ा यहम को को का बादर को डालना है जिसकत रिख यहाग के इस तब ह्याग देख से गाल नहीं हो इस तरीके से भीश में होल चाथे जाए जिस्ते हम बेटा डाल से के तोबार से बेटा डाल दियो कर अंगा डाल एम इस बाल again, घर्म आ कोई गया होरा है जढी कर दोबार में होना हि में ही काल चार ऑम इस तरीकी साउतीर कोई बेटा जाए जाता begin के तो बेटा पलेगाई हमने हम इस तरीचे से पोल करते जाएंगे करते जाएंगे। आप अपनी पसंद के अनुसा जितना मोटा बनाना चाहते हैं बना सकते हैं सकते हैं कर दो थोड़ा से घूल हम उनके किनारों पर भी टाल देंगे इस तरीके से अब थोड़ा सा उपर से भी सिख जाए इस तरीके से हम हां हमारा भी वर से गया है इसको नकाल लेती हूं बहुती केरफुली जालना मैं आपको निकाल के बताती हुए लेकिंध फूर अच्छा बनाना हुए हम इसको लेके लिए अच्छा लेती हूं अब मैंसको नकाल लूँ देंगे इस तरीके से इस तरीके से रख जाएंगे जिससे एस्ट्रा ओल होगा वो इसमें निकल जाएगा थाली में आ जाएगा कटूरी में आ जाएगा इसी तरीके से मैं सारे गेवरों को सेख लूगी अभी इस तरीके से मैंने दसरी गे वरों को चेख लिया है और एक कम मैदा मेंके four गेवर बने सिपने मे बारे और दस से बारा मिनट लगे हैं और मैंने बेस्ट को डाला था इस तरीके से मेरे गेवर बन करके तयार हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगली वीडियो में मैं इनको पाख करूँगी डेकोरेट करूँगी किस तरीके से करेंगे आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो फिलीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए फिर मिलते हैं नई रसी पे कसा धन्यवाद